गाइस आज वीडियो हम करने वाले हैं betnovate n cream का। इस वीडियो आपको बताऊंगा इस क्रीम को यूज़ करने से क्या क्या बेनिफिट्स होते हैं और क्या ये क्रीम सच में आपके चेहरे से दाग धब्बे जैसी प्रॉब्लम को ठीक कर पाएगी और आपके चेहरे को गोरा बनाएगी और आपको इस क्रीम को कब और किस कंडीशन में यूज़ करनी चाहिए। आज इस betnovate n cream के बारे में आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के वीडियो स्टार्ट करते हैं। गाइस सबसे पहले हम इस betnovate n cream के प्राइस की बात कर लेते हैं। ये मेरे पास 25 ग्राम का पैक है और उसका प्राइस है फिफ्टी फाइव रुपीज़। बात करें इस क्रीम के मेडिसिन कॉम्पोजिशन की, इस क्रीम में betamethasone valerate और नियोमाइसिन का यूज़ किया जाता है। और गाइस अब बात कर लेते हैं इस betnovate n cream के बेनिफिट्स की। इस क्रीम को किस प्रॉब्लम के लिए यूज़ में लेनी चाहिए। इस क्रीम को स्किन इन्फेक्शन जैसी प्रॉब्लम के लिए यूज़ में लिया जाता है। अगर आपकी स्किन पे एक्जिमा, फंगल इन्फेक्शन, दाद खाज खुजली या आपकी स्किन पे छोटे छोटे रेड रेड कलर के दाने टाइप निकल चुके हैं जिसे एलर्जी बोलते हैं, या आपकी स्किन पे इन्फ्लामेशन, सूजन जैसी प्रॉब्लम है, तो इस केस में आप इस betnovate n cream को यूज़ में ले सकते हो। इन सभी प्रॉब्लम पे ये क्रीम काफ़ी अच्छे से वर्क करती है। लेकिन गाइस अगर आपकी स्किन पे इनमें से कोई भी प्रॉब्लम नहीं है और आप इस क्रीम को चेहरा गोरा करने के लिए यूज़ में लेना चाहते हो तो मैं आपको पहले ही बता दूँ, इस क्रीम पे ये कहीं पे भी मेंशन नहीं है कि ये क्रीम स्किन को फेयर करती है। आपको इस क्रीम को एज ए फेयरनेस क्रीम बिल्कुल भी यूज़ नहीं करनी चाहिए। अगर आपकी स्किन पे इनमें से कोई भी प्रॉब्लम है जो कि मैंने आपको बताई, जैसे कि एक्जिमा, फंगल इन्फेक्शन या आपकी स्किन पे रेड रेड कलर के धब्बे पड़ चुके हैं या आपकी स्किन पे सूजन आ चुकी है, तो इस केस में आप इस क्रीम को ट्राई कर सकते हो। आपको इस क्रीम को एज ए फेयरनेस क्रीम बिल्कुल भी यूज़ नहीं करनी चाहिए। बात करें इस betnovate n cream को यूज़ करने के सही तरीके के बारे में, सबसे पहले आपने एक बात का ध्यान रखना है, आपने इस क्रीम को ज़्यादा लंबे समय तक यूज़ में नहीं लेनी है क्योंकि एक स्टेरॉइड क्रीम है। जैसे ही आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाए वैसे ही आपने इस क्रीम को लगानी बंद कर देनी है। लेकिन अगर आप इस क्रीम को ज़्यादा लंबे समय तक यूज़ में लेते हो तो आपको इस betnovate n cream के साइड इफेक्ट भी देखने को मिल सकते हैं, जैसे कि इस क्रीम को लगाने से आपकी स्किन पे काफ़ी ज़्यादा रेडनेस आ सकती है और ये क्रीम आपकी स्किन को पतला भी कर देती है। और इस क्रीम को लगाने का सबसे बड़ा साइड इफेक्ट ये होता है, इस क्रीम को ज़्यादा लंबे समय तक यूज़ में लेने से स्किन पे छोटे छोटे बाल भी उगने लगते हैं। इसीलिए इस क्रीम के साइड इफेक्ट से बचने के लिए आपको इस क्रीम को ज़्यादा लंबे समय तक यूज़ में नहीं लेनी चाहिए और आपने इस क्रीम को केवल अफेक्टेड एरिया पे ही लगानी चाहिए, मतलब कि जहाँ पे आपको प्रॉब्लम है वहीं पे आपने इस क्रीम को लगानी चाहिए। और इस क्रीम को लगाने के बाद आपको डायरेक्ट धूप में नहीं जाना चाहिए। और गाइस वीडियो के लास्ट में आपको यही सजेशन दूंगा कि आपने डॉक्टर की एडवाइस लेने के बाद ही इस क्रीम को यूज़ करनी चाहिए, या जिस भी मेडिकल स्टोर से आप इस क्रीम को लेते हो वहीं से आपने अपने प्रॉब्लम के अकॉर्डिंग इस betnovate n cream के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन ले लेनी है। इसके बाद ही आपने इस क्रीम को यूज़ करना है। सो गाइस यही था इस betnovate n cream का कंप्लीट रिव्यू। गाइस अगर आपका इस क्रीम के बारे में और कोई भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट करके मेरे से पूछ सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा। और वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए और इसी तरह की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए।